इतिहास की पुस्तक दूसरा भाग अध्याय 28 इतिहास की पुस्तक दूसरा भाग अध्याय 28 आहाज का राज्य जब आहाज राज्य करने लगा तब वह बीस वर्ष का था और सोलह वर्ष तक यरुशलेम में राज्य करता रहा और अपने मूलपुरुश दाउत के समान काम नह और बाल देउतों की मुर्तिया धलवा कर बनवाई और हिम्मोन के बेटे की तराए में धूब चलाया और उन जातियों के गिनोने कामों के अनुसार जिने यहुवा ने इस्राइलियों के सामने से देश से निकाल दिया था अपने लड़के बालों को आग में होम कर दिया और उचे स्थानों पर और पहाडियों पर और सब हरे व्रुक्षों के तले वह बली चढ़ाया और धूब जलाया करता था। इसलिए उसके परमेश्वर यहवा ने उसको अरामियों के राजा के हाथ कर दिया। और वे उसको जीत कर उसके बहुत से लोगों को बंधुआ बना के दमिश्क को ले गए और वहाँ इसरायल के राजा के वश में कर दिया गया। जिसने उसे बड़ी मार से मारा। और रमनल्या के पुत्र पेकह ने यहुदा में एक दिन में एक लाख बीस जार लोगों को जो सब के सब वीर थे घात किया। क्योंकि उन्होंने अपने पित्रों के परमेश्वर यहवा को त्याग दिया था। और जिकरी नामक एक एप्रेमी वीर ने मासेयाहँ नामक एक राजफुत्र को और राजभोन के प्रधान अजरी काम को और एलकाना को जो राजा का मंत्री था मार डाला। और इस्राइली अपने भाईयों में से स्त्रियों, बेटों और बेटियों को मिलाकर दो लाख लोगों को बंधुआ बनाके और उनकी बहुत लुट भी छीन कर सोमरून की ओर ले चले। परन्तु वहां ओदेद नामक यहवा का एक नबी था, वहां सोमरून को आने वाली सेना से मिलकर उनसे कहने लगा सुनो। तुम्हारे पित्रों के परमिश्वर यहवा ने यहुदियों पर जुझला कर उनको तुम्हारे हाथ कर दिया है, और तुमने उनको ऐसा क्रोध करके गहात किया, जिसकी चिल्लाहट स्वर्ग को पहुची है, और अब तुमने ठाना है कि यहुदियों को और यरुश्लेमियों को अपने दास्तासी बना कर दबाए रखो, क्या तुम भी अपने परमिश्वर यहवा के यहां दोशी नहीं हो, इसलिए अब मेरी सुनो, और इन बंधों को जिन्हें तुम अपने भाहियों में से बंधोआ करके ले आये हो, लवटा दो, यहोवा का क्रोध तो तुम पर भढ़का है, तब एप्रिमियों के कितने मुख्य पुरुश अर्थात, योहानान का पुत्र अजरिया है, मशिल्ले मोत का पुत्र बेरेक्या है, श बंधों को यहां मत लाओ, क्योंकि तुमने वह बात ठानी है, जिसके कारण हम यहोवा के यहां दोशी हो जाएंगे, और उससे हमारा पाप और दोश बढ़ जाएगा, हमारा दोश तो बढ़ा है, और इस्रायल पर बहुत क्रोध बढ़का है, तब उन हतियार बंधों ने बंधों और लूट को हाकिमों और सारी सभा के सामने छोड़ दिया, तब जिन पुरुशों के नाम उपर लिखे हैं, उन्होंने उठ कर बंधों को ले लिया, और लूट में से सब नंगे लोगों को कपड़े और जूतिया पहिनाई, और खाना खिलाया, और पानी पिलाया, और तेल मला, और तब निर्बल लोगों को गधों पर चढ़ा कर यरिहों को जो खजूर का नगर कहलाता है, उनके भाईयों के पास पहुंचा दिया, तब वे शोमरों को लूट आए, उस समय राजा अहाज ने अशुर के राजाओं के पास दूत भेज कर साहता मांगी, क्य की एदोमियों ने यहुदा में आकर उसको मारा, और बंधूओं को ले गए थे, और पलिष्टियों ने नीचे के देश और यहुदा के दखिन देश के नगरों पर चढ़ाई करके, बेतलमेश, आयालोन और गदेरोत को, और अपने अपने गाव समेत सोको, तिमना और गिम क्योंकि वह निरंकुष होकर चला, और यहुदा से बड़ा विश्वास घात किया, तब अशुर का राजा तिलगत पिलने सेर उसके विरुद्धा आया, और उसको कश्ट दिया, दुरुध नहीं किया, आहाज ने तो यहुदा के भवन और राजभवन और हाकिमों के घरों से धन निकाल कर अशुर के राजा को दिया, परन्तु इससे उसकी कुछ सहयता न होई, और कलेश के समय राजा आहाज ने यहुदा से और भी विश्वास खात किया, और उसने दमिश्ट के देवताओं के लिए जिन्होंने उसको मारा था, बली चढ़ाया, क्योंकि उसने य सोचा कि अरामी राजाओं के देवताओं ने उनकी सहयता की, तो मैं उनके लिए बली चढ़ाओंगा कि वे मेरी सहयता करे, परन्तु वे उसके और सारे इस्रायल के पतन का कारण हुए, फिर आहाज ने परमिश्वर के भवन के पात्र बटोर कर तुड़वा डाले, और यह यहुदा के एक-एक नगर में उसने पराय देवताओं को धूब चलाने के लिए उचे स्थान बनाए, और अपने पित्रों के परमिश्वर यहुवा को रीस दिलाए, और उसके और कामों और आदि से अंतर तक उसकी पूरी चाल चलन का वर्नन यहुदा और इस्रायल के रा इस्रायल के राजाओं के कब्रिस्तान में पहुचाया न गया, और उसका पुत्र हिचकिया है उसके स्थान पर राज्य करने लगा।